बोले हुए शब्द वापस नहीं आते. एक बार एक किसान ने अपने पडोसी को भला बुरा कह दिया, पर जब बाद में उसे अपनी गलती का एहसास हुआ तो वह एक संत के पास गया. उसने संत से अपने शब्द वापस लेने का उपाय पूछा. संत ने किसान से कहा, तुम खूब सारे पंख इकटखा कर लो और उन्हें शहर के बीचों बीच जाकर रख दो. किसान ने ऐसा ही किया और फिर संत के पास पहुँच गया. तब संत ने कहा, अब जाओ और उन पंखों को इकटखा करके वापस ले आओ. किसान वापस गया पर तब तक सारे पंख हवा से इधर उधर ओड़ चुके थे. और किसान खाली हाथ संत के पास पहुँचा. तब संत ने उससे कहा कि ठीक ऐसा ही तुम्हारे द्वारा कहे गए शब्दों के साथ होता है, तुम आसानी से इन्हें अपने मुख से निकालतो सकते हो पर चाह कर भी वापस नहीं ले सकते.